नमस्कार दोस्तों, इस वक्त प्री मार्केट का समय है 18 फरवरी 2022 के लिए और ये आपके पास पहुँच रहा है 5Paisa के सौजन्य से। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपको हमारी top quality research, market insights, stock calls वगैरह चाहिए तो यहाँ इस वीडियो के नीचे आपको एक लिंक मिलेगा जिससे आप demat account खुलवा सकते हैं 5Paisa में। और जब आप एक फंड ट्रांसफ़र करके हमें उसका स्क्रीनशॉट nine eight seven one zero double six double three seven पर भेजेंगे तो हम आपको एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में ले जाएँगे जहाँ पे आपको ये सब सारी जानकारियाँ मिलेंगी। तो कल जो है एस एन पी 500 में काफ़ी गिरावट आई, कुछ पचानवे पॉइंट तक की, और पूरी रात यही अटकलें लगी रही कि आगे क्या होगा। और अमेरिका कह रहा है रशिया अटैक कर रहा है, रशिया कह रहा है हम नहीं कर रहे हैं। तो जैसा मैंने कहा था कि एक अनसर्टेनिटी के माहौल में अपसाइड बहुत मुश्किल हो जाती है। तो अगर आप देखें तो मैंने जो कल फ्लैग की बात करी थी, वो फ्लैग जो है कल अमेरिका में ब्रेक डाउन हो गया। तो अगर आप एक रफ ट्रेंड लाइन बनाएँ तो ये नीचे से ट्रेंड लाइन आ रही है, ये ऊपर से आ रही है। तो ये जो फ्लैग इतने दिनों से बन रहा था, मेरे हिसाब से ये टूट गया है और इसमें अब एक इम्प्लीकेशन आ जाता है कि बयालीस हज़ार से हम ऑलमोस्ट यहाँ छियालीस, बयालीस सौ से हम छियालीस सौ तक गए और अब जो है आपका नीचे की तरफ एक टारगेट खुलता है कुछ अड़तीस सौ का एस एन पी 500 पे। वो कब आएगा, किन वजूहात से आएगा, ये हमें जो है समय बताएगा। लेकिन क्लियर है कि विश्व बाजार बहुत कमज़ोर है। आज सुबह एस एन पी 500 कुछ सत्रह एक सौ छियासी पे ट्रेड कर रहा है। मेरे हिसाब से आज ट्रेंडिंग डे हो सकता है निफ्टी, बैंक निफ्टी पे, क्योंकि कल हमने यहाँ भी देखा कि कम से कम जो है निफ्टी पे ये नैरो रेंज दो दिन तक बनी हुई थी और इसका जो लोअर एंड है वो सत्रह दो सौ पचास है, उसके नीचे आपको फॉलो थ्रू मिलेगा।
अमेरिका में फेसबुक जो है, जहाँ पे 220-21 का एक लो बना था, अब उसके नीचे ट्रेड कर रहा है और 207 पे पहुँच गया, तो वहाँ पे जो आपका डिक्लाइन था वो अब कंटिन्यू हो रहा है। बैंक निफ्टी में कमज़ोरी थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है, तो मेरी कोशिश होगी आज सुबह खुलने के बाद मैं जो है निफ्टी पे शॉर्ट जाना पसंद करूँगा। आप लोग सेम चीज़ बैंक निफ्टी पे कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल बाज़ार कमज़ोर हैं। और कल जो मैंने आपको रेंज बना के दिखाई थी, ये एक तरह का फ्लैग पैटर्न बन रहा है बैंक निफ्टी पे। तो अगर आप इसमें इस तरह का एक ट्रेंड लाइन बना लें तो ये ट्रेंड लाइन टूटी है कल, तो इस चीज़ को हम फ्लैग कहते हैं। और निफ्टी पे अगर हम देखें तो यहाँ आपको रेंज नज़र आ रही है और वॉलेटिलिटी काफ़ी कंप्रेस हुई है। तो जब भी ये लो वॉलेटिलिटी एनवायरनमेंट से हाई वॉलेटिलिटी में जाएगा तब तब आपको एक्सपेंशन मिलेगी। ठीक है, ये फिलहाल इंडाइसेस पे हमारा व्यू है। इंडिविजुअल स्टॉक्स में आज मेरे हिसाब से आपको डिक्लाइनिंग स्टॉक्स की तरफ अपना रुझान रखना चाहिए। और आज के लिए कॉल्स हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर, यहाँ पे आप बाय करें, स्टॉप लॉस है 2275, टारगेट है 2430। इंडियन होटल में बाय कर सकते हैं, यहाँ पे स्टॉप लॉस है 206, टारगेट है 225। एसीसी में सेल है, यहाँ पे स्टॉप 2275 है, टारगेट 2180 है। अदानी एंटरप्राइज में सेल है 1745 का, यहाँ पे सेल है 1770 के स्टॉप लॉस से और टारगेट आपका जो है 1680 का आ सकता है। और टाटा स्टील में सेल है, स्टॉप यहाँ 1220 रखें और एक्सपेक्टेड टारगेट 1145 हो सकता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही।
हमें आशा है आपका आज का ट्रेडिंग डे अच्छा रहे और पूरा वीक जो है अच्छी तरह राउंड ऑफ़ हो। ये प्रेजेंटेशन आप तक पहुँची 5Paisa के सौजन्य से और उम्मीद है कि धीरे धीरे कुछ लर्निंग, कुछ डेवलपमेंट आपकी ट्रेडिंग में आएगी। वीडियोस को पूरा देखें, क्योंकि कुछ ना कुछ हमने क्या किया, कैसे किया, क्या सोच थी, वो हम इन वीडियोस में बताते रहते हैं। तो उसमें से जो है आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिल सकता है। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही। वीकेंड पे हम फिर आपको ज्वाइन करेंगे एक वीकेंड वीडियो बनाने के लिए। तो आज के लिए मेरी तरफ़ से शुभकामनाएँ।